तो Tata Nexon Cng में भी लॉन्च हो चुकी है और काफ़ी लोग इसको लेने के लिए प्लान कर रहे हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Tata Nexon Cng के पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव कि इस गाड़ी के अंदर आपको क्या अच्छा मिलता है और क्या आपको इस गाड़ी के अंदर कमियां मिलती हैं। तो पहले बात करते हैं Tata Nexon Cng के पॉजिटिव पॉइंट्स के बारे में। तो इसका फर्स्ट पॉजिटिव पॉइंट है बूट स्पेस, क्योंकि इसके अंदर आती है टाटा की डुअल सिलेंडर टेक्नोलॉजी, जिसकी वजह से आपको सीएनजी गाड़ी में भी बूट स्पेस कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ता है। और सीएनजी होने के साथ साथ इस गाड़ी के अंदर आपको 322 लीटर्स का बूट स्पेस मिलता है, जो एक सीएनजी गाड़ी के लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। वहीं इसके जो कॉम्पिटिटर आता है ब्रेजा, उसमें आपको सिंगल सिलेंडर आता है, वो बहुत बड़ा सिलेंडर है, जिसकी वजह से आपको बूट स्पेस ना मात्र का ही मिलता है। तो अगर आपको सीएनजी गाड़ी के साथ साथ बूट भी अच्छा खासा मिल रहा है तो इससे अच्छा पॉजिटिव पॉइंट तो उसमें क्या ही होगा। सेकंड पॉजिटिव पॉइंट है सेफ्टी फीचर्स। एक तो ये गाड़ी टाटा की है और ऊपर से नेक्सॉन है, और नेक्सॉन का मतलब ही है सेफ्टी, क्योंकि पुरानी वाली नेक्सॉन को भी फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स मिली थी और इसको भी फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स मिली है। एडल्ट और चाइल्ड ऑक्यूपेंट दोनों में ही फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग्स है और इसमें काफी सारे सेफ्टी फीचर्स भी आपको ऑफर किए जा रहे हैं, जैसे कि six airbags, ABS with EBD, hill hold assist, ये तो स्टैंडर्ड सेफ्टी फीचर्स हैं। वहीं इसके टॉप मॉडल में 360 degree parking camera, front parking sensors और टीपीएमएस जैसे फीचर्स भी ऑफर किए जा रहे हैं। और टाटा की गाड़ी है तो सेफ्टी तो आपकी कॉम्प्रोमाइज नहीं होगी, ना ही बिल्ड क्वालिटी में ना ही सेफ्टी फीचर्स में। थर्ड पॉजिटिव पॉइंट है फीचर्स। Tata Nexon Cng में आपको ऐसे ऐसे फीचर्स मिलते हैं जो कि आपको कई पेट्रोल गाड़ियों में भी नहीं मिलते, जैसे कि पैनोरामिक सनरूफ, 10.25 इंचेस की एलईडी स्क्रीन, 10.25 इंचेस का cluster, rear AC vents, LED headlights, LED DRLs, LED tail lights, sequential turn indicator, leather seats और height adjustable driver and co driver seats और और भी काफी सारे फीचर्स आपको इस गाड़ी के अंदर मिल जाएंगे सीएनजी के साथ। इसका फोर्थ पॉजिटिव पॉइंट है engine. Tata Nexon CNG India की फर्स्ट सीएनजी कार है जिसके अंदर टर्बो चार्ज इंजन मिल रहा है, जो 99 बीएचपी की पावर और 170 एनएम का टॉर्क देता है। तो टर्बो चार्ज इंजन की वजह से आपको सीएनजी गाड़ी में भी पावर की कमी महसूस नहीं होगी। तो अभी तक मैंने जितने ये चार पॉइंट बताए ये तो थे इसके पॉजिटिव। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में। इसका फर्स्ट नेगेटिव पॉइंट है आफ्टर सेल सर्विस। तो वैसे ये पॉइंट Tata Nexon Cng के लिए नहीं है, ये टाटा मोटर्स के लिए है, क्योंकि काफी सारे कस्टमर्स हैं जिनको आफ्टर सेल सर्विस टाटा की तरफ से अच्छी नहीं मिलती है। बहुत आपने वीडियोस भी देखी होंगी कि कस्टमर सर्विस कराने जाता है, वहाँ पे अच्छे से उनका ट्रीटमेंट नहीं होता, गाड़ी भी अच्छे से रिपेयर वगैरह नहीं होती, सर्विस सेंटर से आने के बाद गाड़ियों में दिक्कत आने लग जाती है।
तो ये चीज़ें टाटा को अपनी इंप्रूव करनी चाहिए। और ये पॉइंट सारे सर्विस सेंटर्स वालों के लिए नहीं है, टाटा की जितने सर्विस सेंटर है सब में ऐसा नहीं होता। काफ़ी सिटीज़ ऐसे भी हैं जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छी सर्विस है टाटा की और कस्टमर्स का पॉजिटिव फीडबैक ही रहा है, पर कुछ सर्विस सेंटर हैं टाटा के जिनकी वजह से टाटा का नाम खराब हो रहा है आफ्टर सेल सर्विस में। तो ये चीज़ टाटा की सारी गाड़ियों के नेगेटिव पॉइंट्स में तो काउंट होगी, क्योंकि क्या पता आपको कल को अच्छी सर्विस मिले या ना मिले। और इसका सेकेंड नेगेटिव पॉइंट है इंजन रिफाइनमेंट। तो इसका थ्री सिलेंडर इंजन होने की वजह से इसमें आपको कंपैरेटिवली ज़्यादा वाइब्रेशन और ज़्यादा नॉइज देखने को मिल सकती है। और अगर कंपेयर करें ब्रेजा से तो ब्रेजा का इंजन काफ़ी ज़्यादा साइलेंट है और उसकी वाइब्रेशन भी इतनी नहीं है। और ये वाइब्रेशन और नॉइज का डिफरेंस ज़्यादातर लोगों को पता नहीं भी चलेगा। बस यही है कि टाटा नेक्सॉन का इंजन थोड़ा कम रिफाइंड है एज कंपेयर टू ब्रेजा। ऐसे कोई इंजन में पावर वगैरह में या फिर चलने में कोई दिक्कत नहीं है, वाइब्रेशन और नॉइज एक अलग चीज़ होती है। और बाकी आपको Tata Nexon Cng लेनी है या नहीं लेनी, ये तो आपके बजट पे और आपके चॉइस पे डिपेंड करती है। आपको Nexon Cng लेनी है या फिर ब्रेजा सीएनजी लेनी है। तो अगर आपको चॉइस मिले इन दोनों में से कोई एक गाड़ी लेने का, इनमें से आप कौन सी गाड़ी लोगे कमेंट्स में लिख के बताएं। और ये थे Tata Nexon Cng के पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट। और आज की वीडियो में बस इतना ही। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay subscribed and drive safe.